गूड मानिंग मेरे प्यारे बच्चों मैं बिजर कुमारे याद हो स्रद्दा इंट्रिमेडियर कालेज राज़ता वराश्री का हिंदी का ध्यापक हूँ मैं आज आपके सामने रस का दूसरा पार्ट पढ़ाने जा रहा हूँ पहला पार्ट यूट्यूब पर विद्यालर के चैनल पर आप लिंक करके उसको रस को पढ़ लेंगे अज दुसरे पार्ट का मैं पढ़ाना जा रहा हूँ रस का परिभासा और रस के चार अंग के बारे में मैंने पहले वीडियो में अस्पष्ट किया था किया था आज हम उन्हीं चारों अंगों को बारी बारे शे आईए हम आपको अस्थाई भाव के बारे में श्पष्ट करते हैं अस्थाई भाव जैसा कि आपको नाम से ही पता चलता है कि अस्थाई भाव जो कि मन मस्तिस पर अस्थाई रहता है इसका परिवासा है अस्थाई भाव प्रतेक सहिर्दय भ्यक्ति के हिर्दय में हमेशा विद्यमार रहते हैं यद्य पी वे सुप्त अवस्था में रहते हैं तथा पी उचित अवस्थर पर जाग्रित एवं पुष्ट होकर ये रस के रूप में परिणत हो जाते हैं अर्थात का नेक मतलब कि जो अस्थाई भाव होता है वह एक भाव होता ही है अंदर किसी प्रकार का होता है वह अस्थाई भाव प्रतेक ब्यक्ति के हिर्दय में होता है लेकिन एक उचित समय ऐसा आता है कि वह भाव जागरित हो जाता है उसे कहते हैं अस्थाई भाव जैसे रास्ते पर हम जा रहे हैं अचानक कहीं कोई पशु मरा हुआ दिखाई दे रहा है हम घर से प्रसन मुद्रा में चल लहे थे लेकिन पशु के देखते ही मरेवे पशु के विक्रेवे अंगों को देखते ही हमारे अंदर जो घिर्डा उत्तपन हो जाती है उसी को हम कहते हैं अस्थाई भाव और अस्थाई भाव कुल अस्थाई भाव नौ माने गये है क्योंकि पहले भरत्मुनी ने इसकी संख्या आठी माने थी बाद में सांत रस को जोड़ लिया गया है नौ हो गया और दो अस्थाई दो जो रस है अस्थाई भाव है वो बाद में जोड़ गया है वातसल वसलता और भक्ती ये दो और जोड़ गया है इस तरह से कुल 11 हो गये हैं आईए हम बारी बारी से सभी का अस्थाई भाव और रस बता देते हैं रती अस्थाई भाव है रती रती में सोता है प्रेम इसको नोट कर लिजिएगा रती में सोता है प्रेम और प्रेम और इसका रस होगा स्रिंगार देखे रती जो तीन प्रकार का होता है इसको हम इसके बाद आपको असपस्ट करेंगे पहले यह देख लेते हैं अस्थाइभाव हास, रस है हास, अस्थाइभाव शोक, रस है करुण, अस्थाइभाव शाह, रस है बीर, अस्थाइभाव क्रोद, रस है रोद, अस्थाइभाव भै, रस है भयानक, अस्थाइभाव जुगुपसा जिसे हम घिर्णा कहते हैं वह रस है विभत अस्थाइभाव बिश्मे जिसे हम आस्यर्य कहते हैं रस है अद्भुत रस अस्थाइभाव निर्वेद रस है सान और यह नहों हो गया दो और है वतसल्ता अस्थाइभाव वतसल्ता रस है वातसल् अस्थाई भाव भक्ति रस है भक्ति इस प्रकार से यह ग्यार अस्थाई भाव और रशों की संख्या इसके आगे हम आपको नोट के वारे इस रती के बारे में बताते हैं नोट रती नामक अस्थाई भाव के प्राचीन गरंथों में तीन भेद किये गया है प्राचीन गरंथों में जो रती मैंने कहा था रती का प्रेम जो होता है वह तीन प्रकार का होता है पहला क्या होता है कांता बिस्यक रती का मतलब होता है जोहां नर और नारी का पराच्परिक प्रेम होता है जहां केवल नायक और नायका का पराच्परिक प्रेम होता है वहीं पर इसे कांता बिस्यक रती कहते हैं यह सिंगार रस होता है दूसरा है अपत्य विश्यक रती अपत्य विश्यक रती का मतलब होता है जहां संतान विश्यक प्रेम जहां माता और पुत्र के प्रती जो प्रेम होता है उसे हम अपत्य विश्यक रती कहते है यह रती यह रस वास्चल होता है तीसरा है देवता विस्यक रती, जो देवता विस्यक रती का मरतब है भगवान के प्रती भक्त का प्रेम, ये जो है देवता विस्यक रती होता है, और ये भक्ती रस कहलाता है, अर्थात इस प्रकार से रती का जो प्रेम होता है, तीन प्रकार से होता है, रस गिनने के लिए तीन होता है लेकिन कहीं न कहीं तीनों आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए है सब प्रेम पर ही डिपेंड है इसलिए इसे रथिक कहते हैं आज ये अगला है अस्थाई भाव के बाद दूसरा है विभाव बिभाव जो है बिभाव का परिभासा है कि जो कारण ब्यक्ति पदार्थ प्रस्तितियां आदी दूसरे ब्यक्ति के हिर्दय में अस्थाई भाव को जागरित तथा उदिप्त करते हैं उन्हें बिभाव कहते हैं बिभाव के दो भेद होते हैं आलंबन बिभाव उद्धिपन बिभाव देखी जो कारण अर्थात कहने का मतलब जिस कारण की वज़से अस्थाई भाव हिर्दय में जाग जाता है या उद्धिप्त तथाई भड़क जाता है उसे हम कहते हैं अस्थाई अरे कहते हैं बिभ क्योंकि जिसकी वज़स जैसे मरा हुआ पसु है तो मरे हुए पसु की वज़स से हिर्दय में घिर्णा उत्पन हो रहा है इसलिए वह क्या होगा वह बिभाव होगा इसलिए बिभाव को हम दो भागों बटे हैं आलंबन बिभाव उद्धिपन बिभाव यहां डाइग्राम बनाए हुए हैं देखिए आलंबन बिभाव उद्धिपन बिभाव आलंबन बिभाव भी दो प्रकार का होता है आस्रे और बिस है तो आलंबन बिभाव को हम अश्पश कर लेते हैं आलंबन बिभाव जिस भ्यक्ति अत्वा वस्तु के कारण कोई भाव जागरित होता है उ आलंबन बिभाव के दो भेद होते हैं, मैंने पहले ही बताया कि आलंबन बिभाव के भी दो भेद होते हैं, पहला है आस्रे, दूसरा है बिसे, अब आस्रे किसे कते हैं, जिस ब्यक्ति के हिर्दे में अस्थाई भाव जागरित होता है, उसे आस्रे कते हैं, बिसे, जिस ब्य ब्यक्ति के हिर्दय में अस्थाइ बाऑ जगता है, उसे आसर है, जिस ब्यक्ति के कारण या वस्तु के कारण अस्थाइ बाऑ जगता है, एक रग्या है उद्धीपन विभाव, उद्धीपन विभाव तो उद्धीपन विभाव के ऐसे किसे कहते हैं अस्थाई भाव को उद्धीप तथा तिब्र करने वाला कारण ही उद्धीपन विभाव कहलाता है अस्थाई भाव को उद्धीप तथा तिपर करने वाला कारण उद्धीपन बिभाव का लाता है अर्थात इस प्रकास से बिभाव इस बीडियो में अस्थाई भाव और बिभाव के लिए हो गया है और इसे आप अच्छी तरह से देखें, समझें, लाइक और सेर करना ना भूले कोई भी समस्या या होता है तो भी द्याले के वाड़ साबित नंबर पर आप लेकर भेड़ें अगला वीडियो हम अनुभाव को अगले वीडियो में हम देंगे